Welcome to DKPS Online Classes हम लोग आई topic, next topic, data types next topic का नाम क्या है data types जो आज हम लोग discuss करते हैं data types के बारे में हम लोग last विडियो में देखे थे क्या देखे थे operators और constant के विडियो था उसके बाद आज नेक्स्ट विडियो है data types data types के बारे में पढ़ेंगे देखे डाटा टाइप्स क्या होता है डाटा टाइप्स एक होता है स्टोर केपेसिटी को जिस टाइप का डाटा रहता है उस टाइप का उसका केपेसिटी रहता है स्टोर करने का ठीक है देखे अब उसका रेंज देखे डाटा टाइप्स का डिफिनेशन यहां पर देख using variables there are c++ supports different types of data types देखे कौन किवा सा है fundamental primitive data types उसको हम लोग fundamental से भी बोल सकते हैं और primitive data types वो कौन सा है care int float यह सब किस में आता है float में आता है ठीक है अब देखे drive data types जो drive data types array ठीक है पॉइंटर। अच्छा, इसटक्चर। यूनियर। इंपटिव डाटा टाइप्स में होता है। अब देखें फंडामेंटल, फंडामेंटल और रिमिटिव डाटा टाइप्स का इसका डिफनेशन क्या होता है। इस डाटा टाइप आर एड द लोईस्ट लेवल डाट रिप्रेजेंटेड एक्चुवल डाटा फिक्स डाटा इन कॉंप्यूटर मेमोरी ठीक है जैसे में केयर हो गया इंट हो गया फ्लोट हो गया लॉंग हो गया यह सब किसमें आता है फ्लोट फंडामेंटल में ना देकि इसका सारा हमें एक लिश्ट लास्ट में दिखाएंगे जब इस सब सारा का एक डिफनेशन कर लेंगे तर में उसका टेवल का एक लिश्ट दिखाएंगे देकि ड्राइब डाटा टाइप्स ड्राइब डाटा टाइप्स डिस डाटा टाइप्स आर इंहरें फोर्म दा प्र by the user user के थूरू हम लोग define करते हैं उसको क्या बोलते है यूजर डिफाइन डाटा टाइप जैसे में देखिए यूजर डिफाइन डाटा टाइप जैसे में देखिए किसको बलते हैं structure, union, class आप देखिए हम पर क्या है list क्या है list of primary data types हम लोग कितना टाइप का डाटा पढ़े ह इसका एक होगा fundamental drive और एक क्या हो गया user defined data types एक हो गया इंपर्टी डाटा टाइप जिसको बोलते हैं ठीक है यह चार्थ हो गया अब देखिए हम लोग क्या है आप बरते हैं जैसे कि हैं डाटा किस टाइप का डाटा है उसका क्या size होता है उसका range ठीक है यह पढ़ेंगे हम होता है one byte उसका range होता है 125 – 128 to 127 अंसाइन का होता है क्या अंसाइन का होता है अंसाइन का होता है लो जीरो टू 255 उसका बाद int का देखिए तूबाइट होता है इंट का कितना इसका रेंज होता है क्या 0265535, लॉंग का होता है 4 वाइट, क्या होता है साइज? उसका होता है साइज 4 वाइट, बट रेंज होता है माइनस 21474836482, 2147483647, अनसाइन लोग, इसका भी रेंज होता है 4 वाइट, इसका रेंज होता है 024294967295, थाइज का बोलेंगे हम लोग float क्या बोलेंगे float float के कितना होता है four byte क्या होता है four right इसका range क्या होता है 3.4 into 10-38 2 3.4 into 10-38 double double क्या होता है it क्या होता है eight byte but इसका range होता है 1.7 into 10 के पावर मायनस 308 इंटू 1.7 इंटू 10 के पावर 308 अब देखें लोंग डाबल लॉंग डाबल के क्या होता है टेन बाइट क्या होता है 10 बाइट इसका रेंज होता है 3.4 इंटू 10 के पावर माइनस 4932 to 3.4 into 10 के पावर 4932.